धर्मनगरी हरिद्वार में रिष्टे को तार-तार करने वाली घटना सामने आई है दरसल यहां एक कल्योगी सौतेले बाप ने अपनी ही नावालिक बेटी के साथ जबरंदुश कर्म किया इस मामले का पता जब पेड़ता की मा को चला तो उसने बेटी के साथ कंखल थाने पहुच कर अपने ही पती के खिलाफ तहरीर दे दी पुलिस ने बच्ची का मेडिकल परिक्षन कराने के बाद ना केवल आरूपी को गिरफतार किया बल्कि उसके खिलाब पॉसको एक्ट समेत कई धाराओं में मुकदमा भी पंचिकरत करवा लिया है और अब आरूपी को जेल भेज़िया गया है जानकारी के अनुसार आरूपी ने 14 साल पहले एक महिला से शादी की थी जिसके पती की मौत हो चुकी थी महिला के पास पहले पती से एक बेटी थी जिसका लालन पानन तभी से पती पतनी करते आ रहे थे बीते सोमवार देर शाम घर पर लड़की अकेली थी इसी दोरान उसका सौतेला बाब घर पर आ गया बताया ज़ा रहा है कि पिछले कुछ समय से लड़की पर बुरी नज़र रखता था महिला सोमवार को मौका देखकर उसने घर में अकेली लड़की के साथ जबरन दुशकर्म किया और घर से फरार हो गया कल ही ये मामला संग्यान में आया था और ततकाल पुलिस वहरा कारवाई करते वे इसमें मुकदमा पंजिकरित किया गया पॉक्स वैक में मुकदमा पंजिकरित हुआ और जो सौतेला बाब था उसको अरेस्ट करके आज नयाले में पेश किया जाए ये फिलाल तो हरिद्वार में ही रह रहे हैं लेकिन ओरिजिनली जो इनका पैत्रि गाउं है जो लड़की है वो बागपत के रहने वाले है फिलाल पुलिस तहरीर के आधार पर आरोपिक कल्योगी सौतेले बाब को गिरफतार करके कारवाई करने चुट गई है पंजाब के सिरी टीवी के लिए हरिद्वार से सतीश गुजडाल की रेपॉर्ट जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद